नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक होंगे। इस महीने अगर आपको पीरियड्स आए हैं और आपको हर महीने 28 टू 30 डेज़ का पीरियड साइकिल है, तो इस कंडीशन में आपकी फर्टिलिटी भी एकदम सही है, अंडा भी समय पर बनता है। क्योंकि जिन महिलाओं को पीरियड्स अप्स एंड डाउन रहते हैं उनमें समस्या रहती है सही समय पर, पर एग की मैच्योरिटी की, यानी कि सही समय पर आपके ओवरी से एग रिलीज़ नहीं होता है और आप सही समय पर रिलेशन मेंटेन करें चाहे ना करें, आपकी गर्भावस्था नहीं ठहरेगी। तो 28 टू 30 या 35 डेज़ का आपका पीरियड साइकिल है और एक से दो दिन ऊपर नीचे आपको पीरियड्स आ जाते हैं तो आपकी फर्टिलिटी एकदम परफेक्ट है, आप जल्द से गर्भधारण कर लेंगी। और वहीं जैसे ही आप गर्भधारण कर लेती हैं, आपके पीरियड मिस होने से पहले बहुत से बदलाव आपको इशारा करते हैं कि इस महीने आपका गर्भधारण हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, आज हम कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट सिम्टम्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जिससे कि आप पहले ही पीरियड आने से पहले ही कंफर्म हो जाएं कि आपका गर्भ रुक चुका है और अपने अच्छे से टेक केयर कर सके, क्योंकि स्टार्टिंग के डेज बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं आपकी pregnancy को स्टे करने के लिए। जानने से पहले अगर आप हमारे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करें, video अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, जैसे ही अंडा और स्पर्म आपस में मिलते हैं, ठीक है, एकदम से आपकी गर्भावस्था नहीं ठहरती है। अंडा और स्पर्म को आपस में मिलने में काफ़ी सेल्स में डिवाइड होने में हफ्ता से दस दिन लग सकते हैं, वो आपके पीरियड साइकिल पर डिपेंड करता है। धीरे धीरे करके पाँच से छः दिन में फैलोपियन ट्यूब का सफ़र पूरा करने के बाद यूट्रस पे आके वो जो सेल्स हैं वो आकर रुकता है और पर्टिकुलर एक जगह में एंडोमेट्रियम में खुद खुरद कर वहाँ पर चिपक जाता है और धीरे धीरे करके माँ के शरीर से बच्चे तक, यानी कि उन सेल्स को पोषक तत्व, न्यूट्रिएंट सब कुछ मिलने के कारण आगे का प्रोसेस चलता है और वो अंडा अब सेल से अब वो अंडा सेल में बदलकर भ्रूण का रूप ले लेता है, जिसके बाद आपके शरीर में बहुत से बदलाव आने लगते हैं। आपकी बॉडी का तापमान बढ़ने लगता है। काफ़ी महिलाओं को इस दौरान उनकी बॉडी गर्म महसूस होती है, क्योंकि आपके बॉडी में बच्चे को अच्छे तरीके से स्टे करने के लिए आपकी बॉडी का तापमान सही रहना चाहिए। तो हाफ से एक डिग्री की पिक आपकी बॉडी पकड़ सकती है। ये पीरियड डेट के बाद भी आपको फीवरी महसूस हो सकता है और पहले भी आपको फीवरी महसूस हो सकता है। काफ़ी महिलाओं में तो उनके पैरों के तले उन्हें गर्म महसूस होते हैं, जो हार्मोनल चेंजेस और एक्स्ट्रा ब्लड सर्कुलेशन के कारण होता है। अगर आप भी इस दौरान अपनी बॉडी में फीवर महसूस कर रही हैं, गर्माहट महसूस कर रही हैं, तो आप अनुमान लगा सकती हैं कि आपका बच्चा इस महीने पेट में आ चुका है।
वहीं आपको प्यास बहुत ज़्यादा लग सकती है कि अब आपकी बॉडी में गर्माहट ज़्यादा आ गई है, जिस कारण स्वेटिंग भी ज़्यादा होती है और आपको प्यास ज़्यादा लगती है। ये भी आपकी गर्भवती होने की तरफ इशारा करता है। काफ़ी महिलाओं में हेडेक की समस्या स्टार्टिंग के डेज में रहती है, जो कि एक्स्ट्रा ब्लड फ्लो के कारण और बॉडी में होने वाले चेंजेस के कारण ये आप महसूस कर सकती हैं। पेट के निचले हिस्से में आपको हल्का हल्का प्यारा सा मीठा सा दर्द महसूस होता है, जो भी अनुमान आप लगा सकती हैं, जिसे देखने के बाद आपका जो गर्भ है इस महीने हंड्रेड परसेंट रुक चुका है। वहीं बात करें ब्रेस्ट की, तो ब्रेस्ट में नीली रंग की नसें दिखने लगेंगी, ब्रेस्ट आपको टाइट अकड़ी हुई नज़र आएंगी, ब्रेस्ट में आपको आउच वाला फीलिंग रहता है, हल्का चुभन जैसा दर्द, निप्पल में डार्कनेस आने लगती है, निप्पल जो है वो आपके उभरने लगते हैं और निप्पल का जो एरियोला हिस्सा है उसमें हल्के फुल्के दाने, काफ़ी महिलाओं में हेयर ग्रोथ भी देखी जाती है, निप्पल आपके टाइट होने लगते हैं क्योंकि ब्रेस्ट फीडिंग के लिए अब आपकी ब्रेस्ट रेडी हो रही है। आपकी स्मेलिंग सेंस बढ़ने लगती है, आपको हर एक चीज़ में स्मेलिंग की ज़्यादा फीलिंग आने के कारण उबकाई, नोजिया की समस्या ज़्यादा रहती है। तो ये सारे लक्षण तकरीबन 90 टू 95% महिलाओं में देखा जाता है जिनकी गर्भ अगर आप भी गर्भावस्था प्लान कर रही हैं और इनमें से कुछ लक्षण भी आपको नज़र आ रहे हैं तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि आपका बच्चा गर्भ में आ चुका है।